हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको कैसे Drum unit चेंज करते हैं वो मैं बताता हूँ, ठीक है। 2002, 2004, 2006, 2206 ये सभी मॉडल में एक ही Drum unit लगता है, N N P G fifty nine, ठीक है। ये Drum unit है, तो ये Drum unit लगता है सभी मशीनों में एक ही। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे Drum unit चेंज होता है, ठीक है। जैसे हमने ड्रम कापी क्वालिटी हमारी ख़राब हो जाती है तो हमें Drum unit चेंज करना पड़ता है। हमने क्लीन करके देख लिया Drum unit अच्छे से, फिर भी वो साफ़ नहीं होता या उसकी लाइफ पूरी हो गई है तो उसमें लाइनें आती रहती हैं। कितनी भी आप क्लीनिंग कर लें या कुछ भी आप Drum unit अच्छे से भी साफ़ करेंगे तब भी लाइन आएगी। तो मैं आपको इसमें दिखाता हूँ, ठीक है। और इसमें आप एक चीज़ और भी सीख सकते हैं कि काउंटर कैसे निकलता है, ठीक है। काउंटर वो भी देख लीजिए। तो सबसे पहले मैं काउंटर निकालता हूँ मशीन में। ये सबसे पहले मेनू का बटन ये टच करेंगे और एक कॉपी क्वालिटी चेक करने के लिए मैं काउंटर निकालूंगा। तो आउटपुट पे जाएंगे, आउटपुट के बाद प्रिंट लिस्ट में जाएंगे, ठीक है। तो इससे फिर मैं ये सबसे नीचे वाला कॉपी एंड प्रिंट पे जाएंगे। इसके बाद हम सिस्टम मैनेजर आईडी जो seven six five four three two one करके है वही डालेंगे, ठीक है। तो मैं डाल लेता हूँ, एक बार मैं आईडी डाल लेता हूँ। इस वीडियो को आप जब देखेंगे तो आपको Drum unit कैसे चेंज करना है और काउंटर कैसे निकालना है वो दोनों आपके समझ में अच्छे से आ जाए। जैसे काउंटर मैं निकाल ही रहा हूँ कॉपी क्वालिटी चेक करने के लिए कि मैंने drum unit drum unit clean करके देख लिया है और अब पिन डाल दें, ठीक है। तो Drum unit क्लीन करके देख लिया बट मेरी कॉपी क्वालिटी सही नहीं हुई है। तो मैं अब एक काउंटर निकाल के फिर से आपको दिखा रहा हूँ जस्ट कि ये प्रिंट क्वालिटी है। इसके बाद फिर मैं चेंज कर दूँगा, ठीक है। तो पिन कोड और सिस्टम मैनेजर आईडी सेम ही रहता, ठीक है। इसके बाद ये लॉग और लॉग लॉगिन का ये बटन प्रेस करना है, रीसेट के बगल में ही है, ठीक है। और ये पूछेगा तो ये ओके कर देना है और यस कर देना है, ठीक है। अब प्रिंट देखिए निकलेगा मेरा, थोड़ा वेट करेंगे। देखिए प्रिंट निकल रहा है, ठीक है।
अब इस प्रिंट को मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए लाइन आ रही है, ठीक है। ये देखिए बीच की लाइन है, ये जा नहीं रही है। तो इस कंडीशन में हम सीधा Drum unit को ही चेंज करेंगे, ठीक है। Drum unit चेंज कर देंगे तो काफ़ी क्वालिटी सही हो जाएगी। तो कई बार कस्टमर को या फिर कुछ नए इंजीनियर्स को नहीं पता रहता कि Drum unit कैसे चेंज करते हैं। तो मैं अब नया Drum unit लाता हूँ। ये देखिए ये Drum unit है नया, ओरिजिनल पेट, बिल्कुल न्यू है, सील्ड है ये। और ये देख लीजिए ऐसे सील्ड रहता है। और इसका प्राइस वगैरह देख लीजिए। <clears throat> Price इसका है <clears throat> सोलह हज़ार एक सौ नब्बे रुपये एम आर पी, ठीक है। और ड्रम का जो मॉडल है एन पी जी, ये देखो नीचे लिखा हुआ है N P G fifty nine drum unit, ठीक है। ये है, ये ओरिजिनल है, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है। और इसके बारकोड को स्कैन करेंगे तब भी पता लग जाएगा कि ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। तो ये देखिए, ये इसको निकालने के लिए यहाँ नोच बना हुआ है, इसको खींचेंगे एक हाथ से पकड़ Drum unit तो निकल आएगा, ठीक है। ये देखिए ऐसे खींच लीजिए, हाँ खींच लीजिए। तो ये इस तरह से खींचने पे Drum unit निकल आएगा, ठीक। खुल गया, ये ओपन हो रहा है। पूरा यूनिट ही आता है, ठीक है, पूरा यूनिट होता है। इसमें आपको कुछ करना नहीं रहता ज़्यादा, केवल आप Drum unit निकाल लीजिए ये, ठीक है। और मशीन में कैसे निकालना है वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो पहले आप चलिए, अब ये तो निकल ही गया लगभग बॉक्स से। अब ये मैं मशीन में बता देता हूँ कैसे निकलता है, ठीक है। मशीन में निकालने के लिए आपको फ्रंट डोर खोलना है, सामने वाला, जब हम टोनर लगाते हैं खोलते हैं तो, ठीक है। तो और साइड वाला खोलना है, जैसे कि पेपर जाम होता है तो खोलते हैं कभी-कभी ये, ठीक है। पुश कर दिया और खोल दिया, ठीक है। अब आपको ये ऊपर जो लगा है ये लॉक, ये नीचे वाला लॉक अनलॉक कर देना है। और उसके बाद ये जो लगा है ये, इसको घुमा के देख लीजिए आराम से, ये घुमा के इसको स्क्रू रहता है, लगा रहता है, टाइट रहता है, घुमा के जब ये, ये देखिए लटक गया तो अब इसको खींच लेना अपनी तरफ, ठीक है। ये देखिए आराम से, ये हैंडल लगा हुआ है ब्लू कलर का, नीले कलर का, इससे पकड़ के आप उठा लीजिए, ठीक है।
तो ये मैंने बाहर कर दिया, बस इतना ही है बाहर करने के लिए और कुछ नहीं है, ठीक है। और सेम सेम ऐसा ही यूनिट रहेगा जो आपको लगाना है, ठीक है। ये जो मैंने रख रखा था, अब मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको निकाल लीजिए, ठीक है। निकाल के अब किसी ब्लेड से या कटर वगैरह से एक साइड काट लीजिए, ठीक है। इसको पास लाइए कैमरे को ताकि वो आराम से दिखे, ठीक है। तो इसको आराम से काट लीजिए। ध्यान रखिए कि ये खट खट मत रखिए, Drum unit बहुत नाजुक चीज़ होती है, ठीक है। अगर इसके ड्रम पे जो नीले कलर का इसमें ये रॉड है, अगर उस पर कुछ स्क्रैचेस आ गया तो फिर ये Drum unit ख़राब हो जाए। हालांकि ये पूरी सेफ्टी के साथ है, प्लास्टिक बॉक्स नीचे लगा रहा है इसके अंदर वाइट कलर का, जिससे अभी तो इसमें कुछ नहीं हुआ, बट निकालने के बाद आप इसमें नाखून या फिर आपके हाथ में कोई धार, तेज़ धार वाली चीज़, पेन वगैरह हाथ में हो, वो नहीं लगना चाहिए। अगर वो लग गया तो पता लगा आपने नया Drum unit लिया और फिर भी लाइन आ रही है, तो फिर वो फिर ख़राब ही हो गया समझ लीजिए। ये देखिए अभी ये प्लास्टिक से पैक है, फिर भी आप सावधानी से ही इसको लगाएं, ठीक है। ये देखिए ये जो नीचे प्लास्टिक लगा हुआ वो उसी राड को प्रोटेक्ट किया हुआ है, ठीक है, <clears throat> क्योंकि वो बहुत ही उस पर अगर निशान आ जाएगा तो फिर वो जाएगा ही नहीं, आप कुछ भी कर लीजिए। तो इसको निकालना है हमें, ये वाइट कलर के प्लास्टिक बॉक्स को। तो सबसे पहले ये टेप जो लगी हुई है ऑरेंज कलर की, इसको निकालेंगे हम, ठीक है। ऑरेंज कलर की जो टेप है इसको निकाल देंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं। बस ये ध्यान रखिए कि हाथ से छूटे ना, पता लगे आपने यूनिट को ध्यान से नहीं पकड़ रखा है तो छूट जाए, तो आराम से पकड़िए और इस प्लास्टिक को अपनी तरफ खींच लीजिए। बस अपनी तरफ खींचेंगे ना तो ये पूरा आराम से निकल आएगा। थोड़ा जोर लगाइए और निकल आएगा। ये देखिए, ठीक है। तो ये प्लास्टिक निकल आया। अब ये देखिए प्लास्टिक के नीचे जो हरे कलर का ये रॉड है, इस पे उंगली या नाखून नहीं लगाना आपको, बस सीधा ऐसे पकड़िए। ये पकड़ने का सही तरीका है, ठीक है। ये भी देखना है कि कोई बॉडी ना टच कर जाए उसके साथ में। ये जो नोच बना हुआ है, ठीक है, ये नोच और ये Drum unit का नोच इसमें लगेगा, और एक नोच ये इधर भी बना हुआ है, ये इसमें जाएगा, ठीक है। तो आराम से उसके ऊपर रख दीजिए ऐसे, और फिर अंदर कर दीजिए, ठीक है। अंदर करके थोड़ा सा पुश कर दीजिएगा अंदर, ये देखिए, ठीक है। थोड़ा धकेल देंगे और इसको स्क्रू को फिर से टाइट कर देंगे। पिछली बार खोला था, निकालते समय खोलना है और लगाते समय टाइट कर देना बिल्कुल से। उसके बाद इसको लॉक कर देना है और फिर दोनों डोर को बंद कर देना है, ठीक है। लेफ्ट लेफ्ट डोर को भी बंद कर देना है, फ्रंट डोर को भी बंद कर देना है। अब आपको मैं प्रिंट क्वालिटी चेक करता हूँ कि कैसे प्रिंट आ रहा है, ठीक है। प्रिंट क्वालिटी आपको मैं चेक करा देता हूँ। तो उसके लिए आप, मैं फिर से काउंटर निकालता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया आपको, काउंटर से आपको ये भी पता लग जाएगा मशीन कितनी चली है, ठीक है, और मशीन का सीरियल नंबर क्या है, और क्वालिटी तो पता लग ही जाएगी। फिर से मेनू में जाएंगे हम, आउटपुट में जाएंगे, आउटपुट के बाद प्रिंट लिस्ट में जाएंगे, ठीक है। प्रिंट लिस्ट के बाद कॉपी प्रिंट में जाएंगे, ठीक है। फिर सिस्टम मैनेजर आईडी जो कि seven six five four three two one है वो डालेंगे, ठीक है। Seven six five four three two one और अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद पिन डालेंगे, पिन पे टच करेंगे और पिन भी सेम रहता है, ठीक है। तो डालेंगे seven six five four three two one और अप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब लॉगिन और लॉग आउट का ये बटन दबाएंगे, लॉगिन आउट का बटन ये, ठीक है। फिर ओके कर देंगे और फिर यस कर देंगे। अब प्रिंट निकलेगा हमारा, ठीक है। ये देखिए प्रिंट हमारा निकल आया है, ये प्रिंट निकाल लिया हमने। ये देखिए आप प्रिंट क्वालिटी देख लीजिए, देखिए कहीं कोई लाइन नहीं है, ठीक है, एकदम क्लीन है, ठीक है। इस पे आप कितनी कॉपी चली है वो भी चेक कर सकते हैं। ये हमारा पुराना प्रिंट है, ठीक है, और ये हमारा नया प्रिंट है। तो इस तरह से आप इस वीडियो में आप दो चीज़ें सीख सकते हैं, एक तो Drum unit कैसे चेंज करना है, दूसरा काउंटर कैसे निकालना है कि मशीन हमारी कितनी चली, ठीक है। तो ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। ओके, thank you video देखने के लिए।